Good evening dear students, welcome back to our YouTube channel. This is Target 2024 English course for all competitive exams. Today we are going for class 11, that is present simple versus present continuous. तो आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज अपने जो अपनों ने अभी तक जो टेंस किए थे, प्रेजेंट सिंपल कर लिया अपनों ने और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस कर लिया, तो उनके बीच में अपने कंपैरिजन करेंगे वर्सेस मोड में। तो यहाँ से आपको पूरी क्लैरिटी हो जाएगी कि प्रेजेंट सिंपल कैसे यूज होता है और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस कैसे यूज होता है। तो इसका जो डाउट है, क्योंकि कई बार होता है कि यहाँ पे सर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस यूज करें या सिंपल यूज करें, तो वो जो डाउट है, वो कन्फ्यूजन है, वो आपका परमानेंटली अब क्लियर हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिख लेते हैं, यहाँ पे हेडिंग डाल लो, present simple versus present continuous. सबसे पहले तो अपने को पता है, देखो प्रेजेंट सिंपल है वो स्टेशनरी वे में बात करता है और कॉन्टिन्यूस आपका होता है वो क्या करता है, प्रोग्रेसिव वे में बात करता है। ठीक है, इतनी बात तो अपने क्लियर है। अब इसकी थोड़ी सी वर्किंग देखते हैं, इनमें डिफरेंस क्या है। देखो प्रेजेंट सिंपल जो होता है ना, वो आपकी परमानेंट चीज को बताता है। परमानेंट यानी अपनों ने जैसे पढ़ा था इसके बारे में कि क्वालिटी को बताता है, फिक्स को बताता है। ठीक है, किसी पर्सन की क्वालिटी क्या है, किसी चीज की क्वालिटी क्या है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस जो है ना वो टेम्परेरी को बताता है। टेम्पररी का मतलब होता है जो परमानेंट ना हो, थोड़े टाइम के लिए हो, उसको क्या बताता है आपका कॉन्टिन्यूस बताता है। तो यहाँ पे अपने एग्जाम्पल लेंगे, उससे आपको पूरी क्लैरिटी हो जाएगी कि ये दोनों किस तरीके से वर्क करते हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, जूडी प्लेज, प्लेज यानी डज प्ले होगा, plays football every Tuesday. Judy क्या करती है, हर मंगलवार को फुटबॉल खेलती है। तो यहाँ पे उसकी परमानेंट क्वालिटी है कि हर मंगलवार को क्या करती है, फुटबॉल खेलने का काम करती है। तो परमानेंट फिक्स उसकी क्वालिटी हैबिट को बता रहा है कि वो क्या करती है। तो जब आप इस चीज को पढ़ोगे ना, Judy plays football every Tuesday, मतलब हर मंगलवार को वो क्या दिखाई देगी आपको, खेलती हुई दिखाई देगी, मतलब रेगुलरिटी की फॉर्म में दिखाई देगी, रेगुलर ये काम करती है, उसकी एक क्वालिटी दिखाई देगी। वहीं पे अपने एक और सेंटेंस लें, जूडी, या फिर ऐसे मत लो, इस तरीके से ज़्यादा क्लियर होगा। मैं थोड़ा सा यहाँ पे चेंज करता हूँ। लुक देयर, लुक देयर का मतलब वहां देखो। Judy is playing football now. देखो जो अपना सिंपल है ना प्रेजेंट सिंपल, उसको टाइमलाइन पे अपने डायरेक्टली शो नहीं कर सकते, प्रेजेंट सिंपल को शो नहीं कर सकते क्योंकि परमानेंट क्वालिटी वो बार बार होने वाली एक्टिविटी है, तो एक उसका अपने रेफरेंस पॉइंट रह ही नहीं सकता, ठीक है। प्रेजेंट तक वो क्वालिटी है उस चीज़ की, उस तरीके से तो बात करता है वो, लेकिन पहले भी वो चीज़ें होती थी, इस तरीके से वो चल रहा है, आगे भी ऐसे लगेगा कि वो चीज़ आगे भी होगी, इस तरीके से अपने को थोड़ा यहाँ पे पता लगता है, ठीक है, अंदाजा लगता है एक टाइप से। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे अपने को क्या दिखाई दे रहा है, जूडी दिखाई देगी अपने को सबसे पहले तो, तो ये जूडी है मान लो, ठीक है। और मैंने बोला देखो लुक देयर, वहां देखो जूडी क्या कर रही है, फुटबॉल है ना, फुटबॉल, ये रही फुटबॉल, फुटबॉल खेल रही है जूडी। जूडी क्या कर रही है, फुटबॉल खेल रही है, प्ले का काम कर रही है। अब मैं ऐसे बोलूं वहां देखो जूडी फुटबॉल खेलती है, बोल कर देखो खुद से, फीलिंग, इंग्लिश फीलिंग होती है, फीलिंग की फॉर्म में देखो सही आ रहा है, ऑकवर्डनेस आ रही है इसका मतलब गलत है, ठीक है। वहां देखो जूडी खेलती है, वहां देखो जूडी खेलती है, कोई मीनिंग नहीं है। वहां देखो जूडी खेल रही है, बोलने में भी मीनिंग आ गया। उसके बाद अगर टाइमलाइन पे भी देखें ना अपने यहाँ पे, तो टाइमलाइन पे आप देखो तो ये अपना प्रेजेंट का पॉइंट है और इस पॉइंट पे है ना जूडी खेलने का काम कर रही है, कब से कर रही है नहीं पता, कब तक करेगी नहीं पता, ठीक है। सिंपल में यही बात होती है, कब से कर रही है नहीं पता, कब तक करेगी नहीं पता, ये चीजें होती है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो एक्टिविटी है, जो जूडी की जो ये प्लेइंग की एक्टिविटी है वो टेम्परेरी नहीं है क्या, मतलब अभी के लिए अपने को नहीं पता कि पहले वो खेलती थी या नहीं खेलती, आगे खेलेगी नहीं खेलेगी, लेकिन इस पॉइंट पे वो क्या कर रही है, फुटबॉल खेलने का काम कर रही है बस। और यहाँ पे है ना, इससे पता लग रहा है कि वो परमानेंट क्वालिटी है उसकी, परमानेंट क्वालिटी है कि वो हर मंगलवार वो क्या करती है, फुटबॉल खेलती है। उसकी क्वालिटी की फॉर्म में बात कर रहा है, उसकी हॉबी की फॉर्म में, हैबिट की फॉर्म में बात कर रहा है। बात समझ में आई? तो इस तरीके से ये दोनों में इनमें डिफरेंस होता है। कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं और क्लियर होगा आपको। जैसे मैं यहाँ पे लूँ द ट्रेन, कोई ट्रेन की बात कर रहे हैं अपने, लीव्स, लीव्स का मतलब छोड़ती है क्या, लीव्स स्टेशन छोड़ती है एट सिक्स ए एम। ट्रेन क्या करती है, छह बजे स्टेशन को छोड़ती है। तो ये इसकी परमानेंट क्वालिटी है, उसका स्केड्यूल हो गया, मतलब ट्रेन का जो टाइम टेबल है वो बता रहा है यहाँ पे कि परमानेंटली ये क्वालिटी है ट्रेन की क्या, कि वो है ना छह बजे क्या करती है, लीव करती है। अब यहाँ पे मैं और बात करूं आगे देखो, बट टुडे, सेम ही सेंटेंस में बात कर लेंगे दोनों की। Today due to the bad weather, आज क्या है फोग वगैरह ज्यादा है, वेदर क्या है साफ नहीं है, क्लैरिटी नहीं है इतनी। Due to the bad weather it is leaving at seven A M. अब देखो इस बात को पढ़ना ध्यान से, अभी समझ में आ जाएगा आपके। देखो यहाँ पे अपने को क्या बताया जा रहा है कि ट्रेन की जो क्वालिटी है वो क्या है, एक टाइप से मतलब परमानेंट उसका क्या है, परमानेंट शेड्यूल क्या है, ये परमानेंट को बता रहा है कि परमानेंट उसका स्केड्यूल जो है या फिर टाइम टेबल है वो क्या है, छः बजे लीव करने का। छः बजे वो क्या करती है, स्टेशन से निकलती है। लेकिन आज क्या है, आज due to the bad weather, मौसम साफ नहीं है, इसलिए it is leaving at seven A M. तो आज वो है वो टेम्परेरी वे में छोड़ रही है, जा रही है ना, मतलब वो उसका टाइम तो छः ए एम का होता है, लेकिन आज उसको टाइम को रिस्केड्यूल कर दिया गया है और सात बजे वो ट्रेन क्या करेगी, आज लीव करेगी। समझ आई चीज़? तो इस तरीके से क्या, it is leaving at seven A M. तो ये हमेशा के लिए नहीं है ना, हमेशा के लिए कौन सा है, ये वाला टाइम है, और ये वाला टाइम है वो आज आज के लिए, हो सकता है कुछ और दिन के लिए भी हो, लेकिन रियल में उसका जो, अ, स्केड्यूल की फॉर्म में, टाइम टेबल की फॉर्म में बात करें ना, तो ये उसका क्या है, टाइम टेबल है। ट्रेन का क्या है, ये टाइम टेबल है। लेकिन ये सेम, अ, सेवन ए एम है ना, ये टेम्परेरी टाइम टेबल बोल सकते हो, आज का बोल सकते हो आप, टेम्परेरी वे में टाइम टेबल है ये, वो परमानेंट टाइम टेबल है इसका। इतनी बात समझ में आई आपके? तो इस तरीके से ये काम करते हैं, मतलब जहाँ पे टेम्परेरी दिखाना हो, थोड़े टाइम के लिए हो, ठीक है, या फिर एक ही दिन के लिए हो, तो आप अपने कॉन्टिन्यूस यूज करते हैं। और परमानेंट वे में दिखाना हो कि ऐसा है, उसकी क्वालिटी है, फिक्स है ये चीज, तो अपने को क्या दिखाना पड़ेगा, वहां पे कौन सा टेंस देना पड़ेगा, प्रेजेंट सिंपल देना पड़ेगा। तो ये इनका डिफरेंस होता है। कुछ और एक्सपेरिमेंट करते हैं अब इस पे एग्जाम्पल लेकर। जैसे अपने बात करें, अभी अपनों ने एक बात की थी, <coughs> याद हो आपको, तो प्रेजेंट सिंपल में अपनों ने बात की थी, अब वही अपने ले लेते हैं। The Independence Day, the Independence Day. अब यहां पे देखेंगे अपने फॉल्स, डज फॉल, ये क्वेश्चन की फॉर्म में लेते हैं अपने, ठीक है। Is falling be on fifteenth August, दोबारा से लिख देते हैं इसको, फिफ्टीन अगस्त। अब इसमें जल्दी से मुझे बताओ क्या आएगा, फॉल्स आएगा कि इज फॉलिंग आएगा? अब यहाँ पे आपका आंसर सही जाना चाहिए। अब मुझे ये बताओ कि, अ, स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त को होता है या है, हो रहा है इस बार? पंद्रह अगस्त को फॉल कर रहा है या फॉल होता है? ठीक है, पंद्रह अगस्त को फॉल करता है ना, परमानेंट है ना ये। स्वतंत्रता दिवस कहाँ पे आता है, पंद्रह अगस्त को ही आता है। तो क्या होगा, ये आपका बी नहीं होगा, क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। सेम का सेम केस लेते हैं यहाँ पे, सेम का सेम यहाँ पे लिखो दिस ईयर या इन 2024, 2024 शुरू हो गया है तो 2024 के अकॉर्डिंग बात कर लेते हैं। इन 2024 दिवाली, दिवाली जो है falls a is falling on first November. अब ये बताओ आप मुझे फर्स्ट नवंबर को। अब यहाँ पे अपने को आपको ये बताना है कि ये परमानेंट फॉल करती है या इस बार ही फॉल कर रही है। तो 2024 में दिवाली एक नवंबर को हो रही है, 2023 में कब थी? 12 नवंबर को थी। तो ये परमानेंट नहीं है, ये क्या है? टेम्परेरी है। इस बार ही, इस बार दिवाली इस डेट को यानी एक नवंबर को आ रही है, आती है नहीं, दिवाली इस डेट को आती है। अपने ऐसे बोल सकते हैं कि दिवाली जो कार्तिक की अमावस्या होती है ना उस पे होती है। अपने ये नहीं बोल सकते बारह नवंबर को होती है। आप ऐसे बोल सकते हो क्या दिवाली एक नवंबर को होती है परमानेंट फॉर्म में? नहीं बोल सकते। बोल कर देखो, दिवाली एक नवंबर को होती है, एक नवंबर को नहीं होती। होती है इसका मतलब हमेशा होती है, हमेशा नहीं होती। अब की बार क्या थी, बारह नवंबर की, तो वो चेंज हो रही है ना, इसका मतलब वो फिक्स नहीं है, टेम्परेरी है। वो एक नवंबर टेम्परेरी है, वो दो हज़ार चौबीस के लिए है। समझ में बात? और अगर अपने ऐसे बोलें, ऐसे बोल कर देखो, पंद्रह जो छब, अपने ये बोले जो स्वतंत्रता दिवस है वो पंद्रह अगस्त को होता है, होता है, यही बोलते हैं ना। अब अपने बोलेंगे कि दिवाली इस बार एक नवंबर को आ रही है, ठीक है, एक नवंबर को आ रही है, बिल्कुल सही जा रहा है ना। अब स्वतंत्रता दिवस इस बार पंद्रह अगस्त को आ रहा है, सही जा रहा है क्या? बोल कर देखो खुद से, देखो फीलिंग अपने आप आ जाती है, क्योंकि इंग्लिश एक लैंग्वेज है और लैंग्वेज फीलिंग होती है, अपनी फीलिंग को रिप्रेजेंट करते हैं अपने लैंग्वेज की फॉर्म में, ठीक है। हिंदी में कर देते हैं, हिंदी भाषी क्षेत्र में अपने बात करें, आपकी लोकल लैंग्वेज में भी आप अपनी फीलिंग को ही बताते हो। कहीं फॉरेन में जाओगे जहाँ इंग्लिश बोलते हैं लोग, इंग्लिश में बात करें तो इंग्लिश में आप बोलोगे, पंजाबी में बोलना तो आप पंजाबी में, गुजराती में गुजराती में बोलोगे, समझ रहे हैं चीज़? तो लोकेलिटी के अकॉर्डिंग बताते क्या हो आप, अपनी फीलिंग को ही बताते हो। आप खुद से बोल कर देख लो कि स्वतंत्रता दिवस इस बार पंद्रह अगस्त को आ रहा है, ठीक है, ऐसे अजीब सा नहीं लगा क्या? अगर कोई ऐसे बोले तो आप उस पर हंसोगे, हंसोगे इसका मतलब क्या है, आपकी कम्युनिकेशन बिल्कुल सही नहीं है। सामने वाला हंसा, इसका मतलब कम्युनिकेशन सही नहीं है, इसका मतलब अपना सेंटेंस सही नहीं है। बात समझ में? स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त को आता है या होता है, दोनों ही बातें, ठीक है, तो अब कोई दिक्कत नहीं है। दिवाली एक नवंबर को होती है, अजीब सा लगा एक नवंबर को होती है कि हमेशा होती है क्या? गया ना नेगेटिव फॉर्म में, ऐसे ही सेम का सेम ये, मतलब इस तरीके से आप बोल कर देखोगे ना तो अपने आप आपको पता लग जाए। तो फीलिंग आपको आनी चाहिए, फीलिंग आ रही है इसका मतलब आपको इंग्लिश आ रही है। तो तो यहाँ पे अपने अगर बात करें तो यहाँ पे अपना कौन सा सेट हो जाएगा, यहाँ पे आपका ये गलत हो जाएगा, कौन सा सेट हो जाएगा, बी यहाँ पे सेट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है मैं क्या बोलना चाहता हूँ? तो इस तरीके से आपको चेक करना होता है, इस तरीके से ये है ना सेंटेंस वो करते, पूरा का पूरा फीलिंग का केस है और कुछ नहीं है, बस फीलिंग ले लेना आप लोग। चलो और कुछ एग्जाम्पल लिखते हैं। जैसे मैं बात करूं वाटर बॉइल्स, ये मुझे बताना सही है या गलत है, एट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ये सही है या गलत है? पानी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, उबलता है उसकी फिक्स क्वालिटी है, बिल्कुल सही है। एक और एग्जांपल लेते हैं, the water is boiling, please, यहाँ पे भी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस लगा दो, ठीक है, लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है। At hundred degree Celsius, please turn it off, कृपया करके इसे बंद कर दो। बर्नर पे पानी उबल रहा है तो यहाँ पे अपने को क्या दिखाई देगा, ऊपर वाले में अगर हमने बात करें ना तो देखो बात सीधी सी जा रही है, सीधी सी बात क्या बोल रहा है कि पानी क्या है हंड्रेड डिग्री पे उबलता, उसकी परमानेंट क्वालिटी को बता रहा है। तो किसको बता रहा है ये, परमानेंट क्वालिटी को बता रहा है कि वो परमानेंट वे में क्या होता है, हंड्रेड डिग्री पे उबलता है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे क्या बोल रहा है कि पानी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे उबल रहा है, प्लीज इसे बंद कर दो। तो यहाँ पे अपने को क्या दिखाई देगा, यहाँ पे कोई बर्नर दिखाई देगा, ये जो बर्नर है, ठीक है, इसके ऊपर है ना क्या रखा हुआ है, ये बर्नर है, इसके नीचे देखो ऐसे जैसे मान लो कि ये आग जल रही है, ठीक है, इसके ऊपर है ना कोई आपका पोट रखा हुआ है जिसमें पानी है, तो ये पानी क्या है, ये पानी उबल रहा है, ये पानी उबल रहा है। तो इस पानी को वो क्या कर रहा है, बोल रहा है कि ये पानी उबल रहा है ना, उसके लिए बोल रहा है कि ये पानी उबल रहा है, इसको क्या कर दो, टर्न ऑफ करना, please turn it off, please इसे बंद कर दो। तो यहाँ पे क्या हो रही है, पानी की बॉइलिंग हो रही है। तो ये क्वालिटी के फॉर्म में बात नहीं कर रहा, ये बोल रहा है कि इस पॉइंट पे पानी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे उबल रहा है, देख लो, इसे बंद कर दो आप। तो यहाँ पे कौन सा पानी अपने को दिखाई देगा, यहाँ पे टेम्परेरी वे में वो पानी दिखाई देगा जो अभी किचन में अपनों ने गर्म पे करने के लिए लगा रखा है। समझ आई चीज? तो उस चीज के लिए वो उस फॉर्म में दिखाई देगा। समझ आई बात? अब यहाँ से एक चीज और क्लियर होती है कि सर यहाँ वाटर में तो द नहीं लगा, यहाँ वाटर में द लग गया। अब ये जो द है ना वो क्या कर रहा है, स्पेसिफाई कर रहा है। जैसे ही मैं अगर बोलूंगा ना वाटर, नॉर्मल वाटर बोला तो पूरी कैटेगरी दिखाई देगी आपको, वाटर की पूरी कैटेगरी दिखाई देगी। जैसे मैं बोलूंगा पानी तो पूरी दुनिया भर का पानी, मतलब पानी नाम की जो चीज होती है ना वो अपने को दिखाई देने लग जाएगी। और द वाटर यूज इसलिए कि यहाँ पे अगर मैं वाटर यूज करता ना, अगर यहाँ पे मैं द को यूज ना करता, अगर इसको मैं क्रॉस कर देता ना यहाँ पे, तो क्या होता, यहाँ पे वाटर के द हटाते क्या होता, पूरी दुनिया भर का पानी दिखाई देता और सारा का सारा पानी ऐसे लग रहा है जैसे उबल रहा है, पूरी दुनिया का पानी उबल रहा है। तो पूरी दुनिया का तो नहीं उबल रहा ना, कौन सा उबल रहा है, जो पर्टिकुलर उस कंटेनर में पड़ा है वो वाला उबल रहा है। तो कंटेनर वाला उबल रहा है तो पूरी दुनिया भर के पानी की जो कैटेगरी है उसमें से अपनों ने किसको बताया, कंटेनर वाले को बताया, यानी स्पेसिफाइड को बताया। तो स्पेसिफाई करने के लिए अपना यूज होता है ये। समझ में आई चीज? ऐसे ही अगर अपने बात करें ना, कैट में नाम लूं, कैट बिल्ली का नाम लूंगा तो आपको बिल्ली प्रजाति दिखाई देगी, पूरी की पूरी पूरी कम्युनिटी दिखाई देगी। समझ में आई बात? उसमें से किसी एक को सिलेक्ट करने के लिए अपने को कुछ ना कुछ देना ही पड़ेगा, आर्टिकल लगाना ही पड़ेगा। ए लगाओ, एन, एन तो इसमें लगा नहीं सकते बिल्ली में, चाहे दा लगाओ। ए लगाओगे तो आपको क्या दिखेगा, ए लगाओगे तो फर्स्ट टाइम सिलेक्ट होती है चीज, और द लगाओगे तो क्या होता है, आपकी स्पेसिफाइड होती है। जैसे मैं बोल कर देखूँ, इस पर भी चलो थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, यहाँ पे यहाँ पे बात आई गई है, ठीक है। जैसे मैंने लिखा <clears throat> ए कैट इज स्टैंडिंग, बिल्ली के लिए कर लेते हैं, a cat is standing at the door.
The cat is, ये सेंटेंस मुझे ऐसे लग रहा है जैसे मैंने हो सकता है करवाया हो, एक बार और देख लेते हैं इसको, हो सकता है मैंने ऑफलाइन क्लास में करवाया हो इसलिए याद आ रहा हूँ, ठीक है। The cat is, a cat is standing. अब आप इसको बोल कर देखो, मैं डायरेक्ट, एक बिल्ली दरवाजे पे खड़ी है, एक बिल्ली क्या हो रही है, दरवाजे पे खड़ी है, समझ में आई चीज? तो फर्स्ट टाइम सिलेक्ट होती है। The cat is coming to me, बिल्ली मेरे पास आ रही है, तो कौन सी बिल्ली दिखाई देगी? इन दोनों को अगर मैं देखूं तो कितनी बिल्ली दिखाई देगी? ये एक ही बिल्ली दिखाई देगी ना, ये बिल्ली, ये तो चींटी बन गई, चलो एक ही बात है, इसके मुंह से लगा देते हैं, बिल्ली बन जाएगी, ठीक है। तो ये जो बिल्ली है कितनी, एक ही बिल्ली दिखाई दे रही है यहाँ पे। अब मुझे एक बार बताओ, अगर अपने यहाँ पे जो आपका द है, द की जगह अगर मैं ए लगा दूं तो बोलकर देखना अपने आप पता लगेगा आपको, बोलकर देखो, a cat is standing at the door, एक बिल्ली दरवाजे पे खड़ी है, एक बिल्ली मेरी तरफ आ रही है, तो कितनी बिल्लियां दिखाई देगी? बोल कर देखो, बार बार बोल कर देखो, अपने आप फीलिंग आएगी। एक बिल्ली दरवाजे पे खड़ी है, एक बिल्ली मेरी तरफ आ रही है, तो एक बिल्ली दरवाजे पे खड़ी है, एक बिल्ली मेरी तरफ आ रही है, इसका मतलब दो बिल्लियां दिखाई देगी। यहाँ पे कितनी बिल्लियां दिखाई देगी? ऐसी, ये ऐसी बना लेते हैं, मस्त बनी है दोनों बिल्लियां, ठीक है। ये ऐसी बिल्ली है, मूंछे इनके भी लगा दो, चिंटी सी बिल्ली हो जाएगी, ठीक है, चिंटी बिल्ली है, चिंटी टाइप बिल्ली। तो यहाँ पे एक और एक करके कितनी दिखाई दी, दोनों मिलकर दो दिखाई दी, यहाँ पे दो दिखाई देने लगी। कौन से में? जब जैसे मैंने ए कर दिया, और जैसे मैं द करूंगा तो बोल कर देखो दोबारा से, a cat is standing at the door, एक बिल्ली दरवाजे पे खड़ी है, the cat is coming to me, बिल्ली मेरी तरफ आ रही है, दरवाजे पे खड़ी है और अब वो क्या है, मेरी तरफ आ रही है, तो सेम की सेम बिल्ली दिखाई देगी। बात समझ में आई ना? तो ए यूज करते ही क्या होगा, ए हमेशा क्या करता है, वापस से सिलेक्ट करता है, पूरी केट जो कैटेगरी प्रजाति है उसमें से एक को सिलेक्ट करेगा, तो वापस से एक क्या करेगा, सिलेक्ट करेगा। एक बिल्ली दरवाजे पे खड़ी है, इसका मतलब बिल्लियां जो होती है, बिल्ली प्रजाति है, उसमें से जो एक बिल्ली है वो दरवाजे पे खड़ी है, पूरी दुनिया भर की बिल्लियों में से अगर बात करें, एक को सिलेक्ट किया है। और जो द यूज होगा मतलब क्या, the cat, यानी जो दरवाजे पे खड़ी है वही वाली बिल्ली मेरे पास आ रही है, मतलब स्पेसिफाइड होगी। तो यहां से अपने को ये समझ में आया कि जो द होता है वो क्या करता है, स्पेसिफाई करता है, ये स्पेसिफाई का काम करेगा, स्पेसिफिक जो ऑलरेडी, जिसकी ऑलरेडी बात हो गई हो, जिसके बारे में आप जानते हो ऑलरेडी। और ए जो काम करेगा वो क्या काम करेगा, सिलेक्शन का काम करेगा। तो अपने को दोनों में कंपैरिजन पता लग गया ना, ए और द में। तो यहाँ से ए और द का अपना कंफ्यूजन भी क्लियर हो गया। इस कंफ्यूजन अपने जो होता है कि ए कहाँ पे यूज होता है, द कहाँ पे यूज होता है। अब ए कंफ्यूजन आता है एन का, एन का कुछ नहीं होता, एन ए ही होता है, बस वोवल साउंड आ जाए तो एन होता है, कॉन्सोनेंट साउंड के लिए ए होता है, दोनों एक ही होते हैं। वोवल पे एन लगा देते हैं, उसी का रूप है किसका, ए का ही। ए ही क्या है, तैयार हो क्या है वो आपने बोल सकते हैं, जैसे कोई पर्सन दूल्हा बना, दूल्हा बनाया गया उसको, तो दूल्हा क्या होगा, वो बंदा तो वही है ना नॉर्मल वाला, बस उसको है ना झालर लटका दी उसके आगे, तो झालर लटकाते ही वो क्या हो गया, दूल्हा हो गया है। तो वो नॉर्मल था, पाँच दिन बाद वापस वही होगा, वही वहीं पे ही काम करता हुआ दिखाई देगा खेतों में, ठीक है। तो समझ में आ रही है ना बात। उस दिन बस उसकी रेपो ज्यादा होती है, उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा होती है, लेकिन बंदा तो वही होता है ना। पहले अपना दोस्त, जैसे अपने दोस्त की बात है, अपना दोस्त दूल्हा बन जाए, उसकी क्या रेस्पेक्ट अपनी नजरों में, कोई इज्जत नहीं होती दोस्त की, ठीक है। तो उस दिन उसको रेस्पेक्ट देते हैं, तो बहुत सारे ऐसे दोस्त होते हैं नालायक जो उसको वहां पे भी रेस्पेक्ट नहीं देते बेचारे को, उस दिन देनी चाहिए, गलत बात है ये, लेकिन अपने नहीं देते ना तो बंदा तो वही है ना, पांच दिन बाद वही है, तो बस उसमें झालर लगा दी। तो एक टाइप से आप ऐसे बोल दो, ए है ना, एन जो है वो दूल्हा वर्जन है किसका, एन का, सॉरी ए का, एन दूल्हा वर्जन है ए का, झालर लगा दी बस उसके, और कुछ नहीं है। वोवल साउंड आ जाए, मतलब वो दुल्हन, वोवल साउंड यानी दुल्हन, दुल्हन आ जाए इसलिए वो दूल्हा दिखाई देता है बस, और कुछ नहीं है। तो इतनी बात आपके क्लियर होगी, तो ये पॉइंट भी अपनों ने यहाँ पे क्लियर कर लिया। चलो अब अपने नेक्स्ट पे चलते हैं, एक दो एग्जाम्पल और लेते हैं। अब मैं यहाँ पे लिखता हूं the population of our town, हमारा जो कस्बा है उसकी population rises is rising very fast. ये बताओ क्या आएगा, ए बी। अब देखो यहाँ पे बात हुई है पॉपुलेशन की, हमारा जो कस्बा है उसकी जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ती है या बढ़ रही है, ये देखना आप लोग। अब बोलकर देखो दोनों सही सा लगता है थोड़ा कि बढ़ती है तो ठीक है, बढ़ रही है ये भी है, बढ़ती है इसका मतलब बहुत टाइम से बढ़ रही है इस तरीके से। अब फिर भी आप बोले ना बहुत टाइम से बढ़ रही है तो वो बढ़ रही होता है। तो यहाँ पे देखो एक चीज मैं आपको बताऊं, जो पॉपुलेशन होती है ना बढ़ती है, इसका मतलब क्या है, चाहे आप कुछ भी इंतजाम कर लो, कुछ भी इंतजाम कर लो, राइजेज होगी ना, इसका मतलब क्या है, कुछ जी कुछ भी आपने इंतजाम कर लिए पॉपुलेशन बढ़ेगी बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि हमारे टाउन की जो पॉपुलेशन है अगर राइजेज करोगे तो हमारे टाउन की पॉपुलेशन की क्वालिटी क्या है, परमानेंट क्वालिटी को वो बढ़ती है, चाहे कुछ भी हो जाए वो बढ़ती है। जैसे अपने बात करें कि कोई अपने फसल की बात करें किसी चीज़ की, उसको अगर काट दिया तो फिर वापस से बढ़ने लग जाएगी, उसी पॉइंट पे वापस से, जैसे काट दिया तो वापस से बढ़ने लग जाएगी, ग्रो करती है ना, मतलब ऊपर ऊपर से काट दिया तो वापस से वहां से ग्रो करती है। जैसे अपने बालों की बात करें, अपने बाल जो है वो अब यहाँ पे देखो ये बहुत शानदार कंपैरिजन है। हेयर की बात करें, हेयर ऑफ आर टाउन मत करना, माई हेयर कर देना, ठीक है, माई हेयर, पूरे कस्बे के बाल थोड़ी लाओगे आप, नाई थोड़ी हो आप, ठीक है। यहाँ पे अपने बात करें तो my hair rises is rising very fast. अब राइजेज लिखोगे ना तो बालों के लिए क्या हो जाएगा, पता है क्या होगा बालों के लिए? बालों के लिए ये होगा कि मेरे बाल बहुत तेजी से क्या है, बढ़ते हैं, बढ़ते हैं, इसका मतलब उनकी क्वालिटी है बालों की क्या, कि वो तेजी से बढ़ते हैं। और अगर पॉपुलेशन की बात करूं तो पॉपुलेशन की क्वालिटी है कि वो तेजी से बढ़ती है, चाहे कुछ भी कर लो, कम नहीं हो सकती क्या?
कोई ना कोई तो रीजन होगा ना। अगर मान लो ऐसे अपने बात करें कि जो बर्थ रेट है उससे ज्यादा डेथ रेट होगी, फिर कम नहीं हो जाएगी, डेथ ज्यादा होने लगी कस्बे में तो उससे क्या हो जाएगा, उससे कम हो जाएगी ना ये चीज। तो इसका मतलब क्या है, पॉपुलेशन की परमानेंट क्वालिटी नहीं बढ़ती है, वो बढ़ रही है। कुछ ऐसे मतलब आपने बोल सकते हैं रीजंस हो सकते हैं, उसके कोज हो सकते हैं जिसके कारण वो बढ़ रही है। तो वो परमानेंट नहीं होती, वो क्या होगी, टेम्परेरी वे में बढ़ती है, अभी बढ़ रही है। ऐसे नहीं है कि हमेशा से पहले ही बढ़ती थी, अभी बढ़ती, आगे ही बढ़ेगी, चाहे कुछ भी कर लो, तो ऐसा नहीं होगा, परमानेंट क्वालिटी नहीं है। इस टाइम पे वो क्या है, बढ़ रही है पॉपुलेशन, और बढ़ती है इसका मतलब क्या है कि आप कुछ भी कर लेना वो बढ़ेगी ही बढ़ेगी। अब बालों के केस में देखो, बाल तो बढ़ेंगे बढ़ेंगे, सर मैं बालों को ऐसे रोक लूंगा हाथों से, कब तक रोके रखोगे, वो बढ़ने वाले तो बढ़ेंगे, जड़ों से कैसे रोक लोगे आप, जड़ के अंदर घुस जाओगे क्या आप, समझ में चीज, वो तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, उनकी तो क्वालिटी है कि वो बढ़ेंगे बढ़ेंगे। बात समझ में आई? तो हेयर जैसे यूज किया तो राइजेज हो गया, लेकिन पॉपुलेशन के लिए क्या हो गया, इज राइजिंग। अब देखो दोनों चीजें सेम सी है, यहाँ भी ये नाउन है और यहाँ पे भी क्या है, ये नाउन है, लेकिन एक के लिए राइजेज आ रहा है, एक के लिए इज राइजिंग आ रहा है। समझ रहे हो ना कैसे आ रहा है, कैसे आ रहा है, फीलिंग से आ रहा है। आपको पिक्चर बनानी है कि बात किस तरीके से, तो बात के अकॉर्डिंग आ रहा है, बात यानी फीलिंग के अकॉर्डिंग आ रहा है, तो सेंटेंस के अकॉर्डिंग आ रहा है, जो जैसी बात है उसके अकॉर्डिंग आ रहा है। इतनी बात समझ में आई। अब यहाँ पे थोड़े से पॉइंट और मैं लेता हूँ, एक मैं सेंटेंस लिखता हूँ, आपको मुझे बताना ये क्या है। जैसे my brother is showing you the right path, मेरा भाई आपको क्या कर रहा है, सही रास्ता दिखा रहा है। तो इसमें मुझे बताओ जल्दी से टेंस कौन सा, जल्दी जल्दी बताओ मुझे कौन सा टेंस है ये, कौन सा टेंस आपको दिखाई दिया। तो यहाँ पे अपने को कौन सा टेंस दिखाई दिया, सीधा सा दिखाई दे रहा है। यहाँ से देखें अगर अपने यहाँ पे प्रोग्रेसिव फॉर्म में दिखाई दे रहा है, इज है, ठीक है, मॉडल वगैरह लगा है, तो अपने को क्या है, मेरा भाई आपको रास्ता दिखा रहा है, ऐसा काम चल रहा है ना, कब से चल रहा है नहीं पता, कब तक चलेगा नहीं पता, इसका मतलब क्या है, कौन सा है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है। तो ये टेंस है अपना। सर ये तो सबको ही पता है, अभी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस करवा रहे हैं तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस ही होगा। तो बात भाई वो नहीं है, मैं देखो कभी ऐसे खाली बात करता भी नहीं हूँ, मैं जब कुछ ऐसा ईजी सा बताता हूँ ना आपको तो उसके पीछे कोई ना कोई बहुत बड़ा रीज़न छुपा होता है। ये लो सेंटेंस, ये लिख लो अब, my aim is showing you the right path, ये सेंटेंस। अब इसमें मुझे जल्दी से बता दो कौन सा टेंस है, जल्दी से बताओ। अब यहाँ पे देखो मैं क्या बताना चाहता हूँ वो चीज़ आप नोट करना, वो ध्यान देना उस चीज़ पे। मैं ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे देखो ना, ये सब्जेक्ट है प्लस ये क्या है, जो लोगों ने रट रखी है, क्या रट रखा है, इज, इज, इज के साथ एम आर भी लिख सकते हो ना स्ट्रक्चर की फॉर्म में, स्ट्रक्चर उनके लिए ये, प्लस क्या है, वर्ब की आई एन जी फॉर्म है, प्लस क्या है, अदर है। ऐसी स्ट्रक्चर किसकी होती है, किसकी होती है ऐसी स्ट्रक्चर, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस की। तो आपको क्या लगेगा कि ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस है। डायरेक्ट अगर कोई पूछे ना, डायरेक्ट किसी भी स्टूडेंट से पूछे जिसने स्ट्रक्चर रटी है, वो इसको क्या बोलेगा, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस ही बोलेगा।
ठीक है। लेकिन मैं बताऊं आपको, वैसे आप बताओ जल्दी कौन सा है, जल्दी बताओ कौन सा टेंस है ये आपका। मैं यहाँ पे चलो बता ही देता हूँ आपको, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस नहीं है, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस नहीं है, ये कौन सा टेंस है, ये प्रेजेंट सिंपल है। नहीं बात, अब हो गई ना दिक्कत, प्रेजेंट सिंपल है लेकिन प्रेजेंट सिंपल की स्ट्रक्चर तो ये होती नहीं है। तो ये टेंस आपका कौन सा है, प्रेजेंट सिंपल टेंस है, प्रेजेंट सिंपल। समझ आई बात, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस नहीं है ये वाला टेंस। अब देखो ये सर, अब दिक्कत सबसे बड़ी ये होती है, ये प्रेजेंट सिंपल है, ये अपने को पता है, ठीक है, और कोई बोल भी देगा कि ये प्रेजेंट सिंपल है। अपने साथ सबसे बड़ी दिक्कत क्या होगी कि सर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस की स्ट्रक्चर है ये वाले स्ट्रक्चर, तो ये प्रेजेंट सिंपल कैसे हुआ? तो यहाँ पे क्यों अपने ऐसे आता है दिमाग में, क्योंकि subject plus is am are plus verb की आईएनजी फॉर्म देखते हैं अपनों ने प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस ही रटा हुआ है, इसलिए अपने सबसे बड़ी दिक्कत होती है। लेकिन इसको बोल कर देखें ना, अगर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है, इसका मतलब क्या है, ये एक्शन, एक्शन है ना, ये एक्शन होना चाहिए, मेन एक्शन, और मेन एक्शन होगा, मेन एक्शन होगा तो ये चल रहा होना चाहिए उस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे अगर अपने यहाँ प्रेजेंट पे इस पॉइंट पे अगर अपने बात करें तो यहाँ पे चलता हुआ होना चाहिए। तो ये क्या बोल रहा है, मेरा उद्देश्य, मेरा लक्ष्य या मेरा उद्देश्य आपको सही रास्ता दिखा रहा है। बोल कर देखो, मेरा उद्देश्य आपको सही रास्ता दिखा रहा है, मीनिंग आ रहा है क्या, मेरा उद्देश्य, मेरा ऊपर देखना, मेरा भाई आपको सही रास्ता दिखा रहा है, सही जा रहा था, मेरा उद्देश्य आपको सही रास्ता दिखा रहा है, तो मेरा उद्देश्य, मेरा लक्ष्य थोड़ी रास्ता दिखा सकता है, मैं दिखा सकता हूं ना। अगर ये होता ना I am showing you the path, ठीक है, अगर मैं आपको रास्ता दिखा रहा हूं फिर तो ये आपका सही जाता, लेकिन ये बोला कि मेरा उद्देश्य आपको सही रास्ता दिखा रहा है, तो उद्देश्य सही रास्ता दिखा नहीं रहा। अब इसको ऐसे बोलकर देखो, मेरा उद्देश्य आपको सही रास्ता दिखाना है, बोलकर देखो, मेरा उद्देश्य आपको सही रास्ता दिखाना है, तो सही रास्ता दिखाना है यानी showing you the right path. तो कुल मिलाकर अगर मैं आपको बोलूँ ना, तो ये पता है क्या है, ये मेन एक्शन नहीं है, ये मेन एक्शन है नहीं है, ये जेरंड है। करना करनी हो गया ना यहाँ पे, ये जेरंड में करना करनी कैसे होता है ये आपको पता लग जाएगा। जेरंड वर्सेस क्लोज करते हैं ना अपने क्लास में, अभी करेंगे अपने, ठीक है, अपनी जो अपनी क्लासेस चल रही है ना उसमें करेंगे। करना करनी हो जाए इसका मतलब क्या है, वो आपका जेरंड है, करते हुए करने वाला हो जाए तो क्या है आपका क्लोज है, ये चीज होती है। तो ये मेन एक्शन नहीं है। अगर ये होता ना कि कर रहा है फिर मेन एक्शन होता है, ये बोल रहा है कि करना मतलब राइट पाथ शो करना ही मेरा उद्देश्य है। माई एम इज, अगर मैं बोलूं माई एम इज राइट, मेरा जो उद्देश्य है वो सही है, मेरा उद्देश्य क्या है, सही है या गुड है, अच्छा है, मेरा उद्देश्य क्या है, अच्छा है। तो वो डाइट अच्छा है या मेरा भाई डॉक्टर है, इस तरीके से जो सेंटेंस आते हैं ना, माय ब्रदर इज डॉक्टर, मेरा भाई डॉक्टर है, वो स्टेशनरी फॉर्म में वो आपका है प्रेजेंट सिंपल है। यहाँ पे, यहाँ पे कोई एक्शन नहीं चल रहा, और यहाँ पे देखना कोई एक्शन नहीं चल रहा, सही रास्ता दिखाने की जो एक्टिविटी है ना वही मेरा उद्देश्य है। तो ये आपका जेरंड है। अब ये जेरंड कैसे है, क्यों है, कैसे जेरंड काम करता है, ये अपने जेरंड की क्लासेस में करेंगे। अब ये क्लासेस अपनी चल रही है ना, उसमें अपने क्या करेंगे, आगे जेरंड की क्लासेस आएगी ना, तब अपने एडवांस लेवल पे आएंगे जब इंग्लिश में टेंसेज के बाद में, तब ये जेरंड वगैरह आपके समझ में आ जाएगा।
मैंने सिर्फ ये आपको यहाँ पे अभी इतना ही समझेंगे अपने, क्योंकि एक बार आप ये बोल सकते हो करना करनी हो जाए तो वो जेरंड है। मैंने सिर्फ इसलिए बताया आपको ये क्योंकि ये आप स्ट्रक्चर ना रटो, जो स्ट्रक्चर यहाँ पे दी हुई है ना ये आपने नहीं रटनी है, इसलिए सिर्फ मैंने आपको ये बताया। समझ आई बात? और कोई मोटो नहीं था इसको बताने का। तो इस तरीके से मतलब कभी भी स्ट्रक्चर लेकर मत चलना, आपको जो देखना है वो क्या देखना है, आपको फोकस करना है सिर्फ सेंटेंस पे, और उस सेंटेंस की आपको क्या करनी है, फीलिंग समझनी है। बात समझ में आई? तो अब यहां से आपको क्लियर हो गया होगा कि प्रेजेंट, पहली बात तो ये है कि स्ट्रक्चर रटेंगे नहीं, सबसे बड़ी चीज तो यही है कि स्ट्रक्चर नहीं रटनी, अपने को डायरेक्ट सेंटेंस बनाने, ये चीज क्लियर। दूसरी बात ये क्लियर है कि प्रेजेंट सिंपल और कॉन्टिन्यूअस में क्या डिफरेंस है, दोनों का फिजिकल मीनिंग क्या है। तो प्रेजेंट सिंपल क्या करता है, परमानेंट को बताता है, और कॉन्टिन्यूअस किसको बताता है, कॉन्टिन्यूअस टेम्पररी को बताता है कि उस पॉइंट पे ऐसा काम चल रहा है, परमानेंट वे में नहीं है कि उसकी क्वालिटी ऐसी है। क्वालिटी ऐसी है ना तो उसकी क्वालिटी बताने के लिए अपने कौन सा यूज करेंगे, सिंपल यूज करेंगे। तो इतना आई थिंक आप लोगों को क्लियर है। तो ये कॉन्टिन्यूअस और सिंपल का अपना जो डिस्क्रिमिनेशन है वो पूरी तरह से हो गया, उसकी क्लैरिटी अपने को मिल चुकी है, कंफ्यूजन क्लियर यहाँ पे हो चुका है। तो इतना सभी को समझ में आ गया। तो ठीक है, फिर अब नेक्स्ट प्रेजेंट परफेक्ट अपने करेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, फिर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस करेंगे, फिर इन चारों को वापस से क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, फिर पास्ट में जाएंगे तो फिर उनको कंपेयर, ऐसे कंपैरिजन करते ही चलेंगे ताकि अपने को चीजें क्लियर हो जाएगी रियल में काम कैसे कर रहे हैं। तभी तो अपने को आज तक समझ में नहीं है कि सर कैसे कहाँ पे कौन सा टेंस यूज करूं, अब आपको समझ में आ जाए कैसे किस बात के लिए कौन सा टेंस यूज करना है। तो ठीक है फिर तो भाई वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, लाइक बटन प्रेस कर दिया होगा आप लोगों ने अटेंडेंस के लिए, वो आपके अटेंडेंस के लिए जरूरी है, तो सारे के सारे लाइक बटन को प्रेस कर दो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।